पुर्ण शूरू करता है वहां से फिर हमारा ब्रेन काम करता है कि किस तरीके का एक्षिन लेना है इसी में से एक महत्योपूर्ण जो सेंस ओर्गन है वो है हमारे कान तो आज की वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाली है आपके कान की सेहत को दुरूस्त रखने के लिए आपके कान को स्वस्ति रखने के लिए बहुत से लोग शिकायत करते हैं कि उनके कान में बहुत दर्द होता है कान बहते हैं कान में सन सन या साइं साइं की आवाज होती है कुछ आसपास आवाज ना हो लेकिन फिर भी उनके कान में आवाज आती है आजकल pollution तो है ही जिसकी वज़े से गंदगी कान में इकठा होती रहती है अगर साफ सफाई उसकी ढंग से ना की जाए साथ ही loudspeaker की आवाज, bus, train और traffic की आवाज, कान में earphone लगा के बहुत जोर-जोर से music सुनने की वज़े से जो हमारे कान है उसमें धीरे-धीरे कही न कहीं कभी न कभी दर्द तो महसूस होता ही है आज की वीरियो आपके लिए important इसलिए है क्योंकि आज की वीरियो में मैं आपको बहुत important जानकारी शेयर करने वाली हूँ कि किस तरीके से आप योगी cleansing technique जो की कर्ण रंधर धावती है वो किस तरीके से करेंगे जिसे आपके कान के आसपास और कान के अंदर की जो muscles है उसमें blood circulation अच्छा हो कान की साफ सफाई अच्छी हो साथ ही बताऊंगी एक महत्वपूर्ण प्राणायाम जिसकी मदद से आपके जो कान से related समस्याएं हैं वो दूर होंगी साथ ही कुछ घरेलू उपाय देसी जुगार इस तरीके से बताऊंगी कि उसको अपना कर आप सालों साल कान की इन समस्य जाओं से हमेशा के लिए छुट्टी पा सकते हैं इसके लिए करना क्या होगा आधी अदूरी वीडियो मत देखिएगा वीडियो को आंत तक देखिएगा और अगर पहली बार चैनल में आये हैं या पहले कभी भी वीडियो देखिए लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं क नमस्कार दोस्तों मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल योगाविश शहीदा में दोस्तों कैसे हैं आप सभी हमारे जो कान का स्ट्रक्चर है वो गोल-गोल कोच के समान घुमाओदार है और इसके अंदर छोटे-छोटे हैर्स ह चोटे-छोटे बाल होते हैं और वैक्स की ग्लैंड होती है जो कि बाहर से आने वाली गंदगी या कोई भी ऐसी चीज जिसको हमारे कान में नहीं जाना चाहिए उसको वहीं पे रोक के इसको कान से बाहर कर देते लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आपके कान का स्वस्त होना अगर आप रेगलर कान की साफसफाई नहीं करेंगे तो गंदगी दीरे-दीरे इकटा हो जाएगी जो निकलने वाली वैक्स हमारे कान से वो भी दीरे-दीरे इकटा हो जाएगी और दीरे-दीरे कान में सुनाई देना कम होने लगता है अब कान की साफसफाई के लिए जब इससे साफ सफाई करते हैं तो बहुत से रिस्क होते हैं कि गलती से अगर माचिस की तीली तूड़ गई और कान के अंदर रह गई या कि वो कॉटन कान के अंदर रह गया या थोड़ा आपने जाधा प्रेशर लगा दिया तो इससे क्या होगा कि अंदर हो सकता है कि इंज तो इनसे blood circulation इंप्रूव नहीं होगा अब इस परेशानी से बचने के लिए भी योग में काफी अच्छी टेकनीक है जिसका नाम है कर्ण रंद्र धाउती यानि कान की क्लिंजिंग कान की साफ सफाई जो की हमारे योगिक टेक्स में बताएगे इसके लिए आपको जादा दिप कर लिया और फिर उसके बाद अपने कान में इस तरीके से डाला अराम जिरे घुमाया तो एक वैक्यूम जैसा effect आपको फील होगा इस तरीके से पांच बार 10 अपंद्रा बार इस तरीके से घुमाये और धीरे से इस तरीके से निकाल ले लेकिन इसके पहले यह जरूर तो अच्छी तरीके से साफ हो जाएं तो अब मैं दोनों अपनी उंगलिओं को इस तरीके से डिप कर लिया हैं दोनों कान में आराम से इस तरीके से डाला और इसको अराम से घुमाते हुए ध्यान रखियेगा बहुत अंदर की तरफ प्रेशर दे के मत कीज़ेगा ये चीज बहुत आराम आराम से जेंटल जेंटल इस तरीके से ये साफ सफाई की और फिर उसके बाद निकाल लिया इस प्रक्रिया को आप कभी भी किसी भी वक्त कर सकते हैं बल्कि आप जब नहाते हैं जब आप नहाने के लिए बातरूमें जाते हैं तो इस तरीके से अपने कान की वाप्चर है कान का अंदर से बाहर की तरफ, देख रहे हैं आप, अंदर ऐसे उंगली डाली, जिससे क्या हुआ, आपका ब्लड सर्कुलेशन, कान की जो स्किन है, उसमें ब्लड सर्कुलेशन आराम से इंप्रूव होगा, और आपको पता है, कान की जो स्किन है, उसमें पैरा अंदर से बाहर, अंदर से बाहर, इसी तरीके से दूसरे कान को भी, तो आराम से आप अंदर से बाहर, अंदर से बाहर ऐसे साफ कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा नाखून अच्छी तरीके से कटे हों, साफ सुत्रे हों, और हम इस तरीके से अभ्यास कर लेंगे, अब थोड़ सा मसाज करते हैं कान के बाहर भी किस तरीके से अंदर तो साफ सफाई हो गई कान के बाहर आपने अपने थंब को लिया थंब से इस तरीके से कान का जो नीचे जो रूट है यहां से उठाते हुए धीरे धीरे आपने इस तरीके से हलका हलका मसाज दिया ऐसे तो दोनों पेशियां हैं वो भी एक्टिवेट होगी, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाएगा और ये हो गया, इसी तरीके से कान के सामने की तरफ भी इंडेक्स फिंगर ऐसे ली और कान के सामने की तरफ भी हमने सेम प्रॉसेस करना शुरू कर दिया, ऐसे, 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 आराम-ाराम स कान के बाहर की ये पतली-पतली नसे हैं इनको हलका- עלका जेंटली प्रैस करना शुरू कर दिया, ऐसे, आराम-ाराम से, धीरे-धीरे, धीरे-धीरे, तो ये चीजें आप दिन में किसी भी वग्ड कर सकते हैं, आराम से बैठे हुए हैं, तो इस तरीके से हलकी-हलकी मसाज कर सकते हैं जिससे आपको बहुत आराम मिलेगा ये इस तरीके से आराम से हमने प्रेस कर लिया तो ये इस तरीके से अब जो कान की लिड है इसको भी अंदर से बाहर की तरफ इस तरीके से हलका सा प्रेस करें फिर रिलीज कर दें फिर हलका सा प्रेस करें फिर रिलीज कर दें को दिख रहा होगा कि blood circulation improve हो गया है तो यह हो गई हमारी कान की exercise और कर्ण रंद्र धाउती का अभ्यास कर लिया जो कि आप दिन में कभी भी कर लिए अब चलिए बारी आती है प्राणायाम की जो कि one of the best प्राणायाम है आपके कान से related किसी भी समस्या से निजात पाने के लिए तो सबसे पहले अपने दोनों थंब से इस तरीके से कान की लिड को बंद करेंगे ऐसे अंदर ना डालके ऐसे बाहर से बंद करेंगे आपके कान पूरी तरीके से बंद हो गए फिर इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर से आँखों को बंद करें अपनी रिंग फिंगर को अपर लिप्स के उपर रखें और लिटल फिंगर को लोवर लिप्स पर रखें और दोनों हाथों को अच्छी तरीके से आराम से रिल पर टच करना है और हमिंग, female humming bee की sound निकालनी है, क्योंकि जो female की frequency होती है, male की comparison में, female की voice की frequency, male की comparison में काफी अधिक होती है, और एक बहुत soothing effect, calming effect आपके brain में आप feel कर सकते हैं, आपके nervous system में feel कर सकते हैं, जो कि आपकी कान की सेहत के लिए बहुत अच्छा है, तो इस तरीके से कान को बंद किया, आखों को बंद किया, और अपने sense organs को बंद किया, और जो भी आवाज हम produce करेंगे, उसके कमपन को, उसके resonance को अच्छी तरीके से feel करेंगे, हम five times ब्रामरी प्राणयाम का अभ्यास कर रहे हैं, गहरी लंबी सास लेंगे, अच्छा है ंमिले बना खरुआए् producto घरुआएट। हुआ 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 शान्ती से आग बंद किये हुए बैठे रहे और जो भी ये वाइब्रेशन्स क्रियेट की है आपने रेजोनेंस क्रियेट किया है इसको फील करे शान्ती फील करे मन की शान्ती और धीरे से फिर आखों को ब्लिंक करते हुए आखों को खोल लें तो ये हो गया हमने किया ब्रामरी प्राणायाम का अभियास इसी तरीके से पाच राउंड, साथ राउंड, नौ राउंड, बारा राउंड आप जितने कमफर्टेबल फील कर रहे हैं उतना कमफर्ट होके अब बारी आती है उस घरेलू नुसके की जो मैं आपको बताने वाली और बहुत सिंपल है कान की सेहत को अच्छा रखने के लिए वैसे तो आज कल मार्केट में कई सारे एर ड्रॉप्स आते हैं लेकिन ये वाला जो नुसका है मेरी माने बहुत बच्पन से हमारे कान की सेह उठले ताकि रस निकल जाए और फिर किसी भी एडिबल ओयल यानी खाने के तेल जरसे सरसों का तेल हो गया तिल का तेल हो गया उसको हलकी आज में गरम करके उसमें इन लसून के पीसेश को डाल दे और इनका अर्क जो है उस तेल में उतरने दे फिर तेल को ठंडा कर लें और अच्छी तरीके से उस तेल को चान लें, ताकि लसुन का कोई भी पीज उस तेल में न रहें. अब इस तेल को ठलका ठंडा हो जाने दे, अब ठंडा हो जाने के बाद, cotton यानी रूई को इस तरीके से डुबाएं और रूई की मदद से आराम से, फिर हम तीन से चार ड्रॉप अपने दोनों कान में धीरे धीरे इस तेल को डालना शुरू करेंगे ये तेल बहुत ही लाबदायक है इससे कान के दर्द में बहुत ही जादा आराम मलता है गंधगी के कर्ण होंगे या गंधगी होगी कान की वो निकल जाती है और रात में इसको डालके इस तरीके से कान में आराम से सो जाए दो से तीन बुण डाले और धीरे धीरे इस तेल को अंदर जाने दे अब सेम तरीका हम दूसरे कान के लिए भी अपलाई करेंगे वैसे तो मार्केट में बहुत सारे ear drops भी आते हैं जिनका आप इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन घरेलों दूसकों की बाद कुछ और ही होती है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा कैसा रहा आपका experience अब इस तरह के से दोनों कान में कुछ तीन से चार ब्रॉप टालने के बाद आराम से सो जाएं और दूसरी सुबा बहुत फ्रेश फिल करेंगे तो I am 100% sure आपको सारी टेकनीक सारी चीजे crystal clear हैं अच्छी दरीके से समझ में आ गई होगी और आप खुद के लिए भी और आप अपने बच्चों के लिए अपने पैरेंट्स के लिए अपने स्पाउस के लिए ये सारी टेकनीक जरूर अपनाएंगे अपने दोस्तों रिश क्याल रखिए नमस्ते